तो दोस्तों आपका R2StudyTeam पर आज का टॉपिक है DCA and PGDCA 2nd semester के सब्जेक्ट है। DC वालों का सब्जेक्ट है इंटरनेट एंड e-commerce और PGDC वालों का सब्जेक्ट है इंटरनेट एंड web design. इसकी हम आपको यूनिट थर्ड करवाएंगे, important question and answer. DCA second semester के ये यूनिट थर्ड है HTML और PGDCA second semester की यूनिट सेकंड है ये HTML। तो आपको यूनिट से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है, यूनिट कोई भी हो लेकिन क्वेश्चन तो आपके paper में आएंगे। तो इसलिए हम आपको इस वीडियो में PGDCA and DC second semester के साथ में करवा देते हैं HTML के। और हमने पिछली वीडियो भी करवाई है यूनिट फर्स्ट और यूनिट सेकंड, तो वो यूनिट PGDC की इधर उधर हो सकती हैं, लेकिन आपको इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि यूनिट कोई भी हो लेकिन आपका टॉपिक भी वही है, तो आप पढ़ सकते हो। और मैंने आपको DC and PGDC के IT trends के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दिए हैं पांचों यूनिट के, और उनके आंसर भी करवा दिए हैं। और DTP, DTP के भी करवा दिए हैं, यदि आपने वो नहीं किए हैं तो उनको भी कर लीजिएगा। इस वीडियो में से आपका 16 नंबर का क्वेश्चन आएगा दोस्तों, इसलिए आपको ये HTML अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। यदि दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। चलो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का। यूनिट थर्ड है, HTML टॉपिक है। आज की वीडियो में HTML करेंगे पूरा। थर्ड यूनिट HTML के ऊपर ही दी गई है। HTML का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। इस वीडियो में HTML के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। अभी इसका पढ़ते हैं इंट्रोडक्शन, HTML क्या होता है। इंटरनेट के लिए HTML की खोज टिम बर्नर्स ली ने की थी। HTML web programming की सबसे इजी और फेमस लैंग्वेज है। इसमें बनाए गए वेब पेज में सामान्यतः टेक्स्ट शामिल किए जाते हैं। वेब पेज बनाने के लिए हम हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज यानी कि HTML की हेल्प लेते हैं। HTML सिंपल टेक्स्ट को हाइपर टेक्स्ट में चेंज करने की क्षमता रखता है। आई होप आप लोगों को ये समझ में आ रहा होगा, क्योंकि वो हम आपके लिए सरल से सरल शब्दों का यूज़ करके ये वीडियो लेकर आए हैं, जिससे कि आपको पढ़ने में कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। अब पढ़ेंगे concept of hyper text. Hyper text main रूप से सिंपल टेक्स्ट की तरह ही होता है। इस सिंपल टेक्स्ट को रीड किया जा सकता है और सेव किया जा सकता है। इसके अलावा न्यू टेक्स्ट भी ऐड किए जा सकते हैं। हाइपर टेक्स्ट की विशेषता है कि यह दूसरे टेक्स्ट के साथ रिलेशन रखता है। किसी भी हाइपर टेक्स्ट में यदि हम माउस से हाइपर टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं तो और दूसरा डॉक्यूमेंट प्राप्त होता है।
इसी प्रकार इस डॉक्यूमेंट में हाइपर टेक्स्ट किसी अन्य डॉक्यूमेंट से लिंक हुआ था, रिलेटेड हो सकता है। यह hyper text link hyper text कहलाता है। इस प्रकार हम हाइपर टेक्स्ट की हेल्प से डिफ़िकल्ट से डिफ़िकल्ट वेब पेज की लिंक बना सकते हैं। ठीक है, वेब का पूरा नाम हाइपर टेक्स्ट पर डिपेंड करता है। हाइपर टेक्स्ट से संबंधित एक और शब्द है हाइपर मीडिया। हाइपर टेक्स्ट को विभिन्न इमेज, एनिमेशन, पिक्चर, साउंड से भी कनेक्ट किया जाता है। फिर आगे लिखना है, दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि hyper text hyper hyper media hyper text को मल्टी मीडिया से कनेक्ट करता है। फिर आगे लिखना है आपको, अब आते हैं एच टी एम एल के बेसिक टैग्स। टैग्स प्रत्येक वेब पेज के कई तत्वों से मिलकर बना होता है। यह तत्व एच टी एम एल कोड के द्वारा प्रदर्शित किए जाते हैं। इन तत्वों को टैग कहते हैं। टैग को हमेशा कोष्टक में लिखा जाता है। सामान्यतः टैग के पेयर होते हैं, एक ओपनिंग और दूसरा क्लोजिंग। ये ओपनिंग टैग होता है, ये क्लोजिंग टैग होता है। और आपको आगे लिखना है ये आपकी ये बेसिक टैग्स है, H T M L, head, title, body, ये बेसिक टैग्स हैं। ठीक है, इनको याद रखिएगा। H T M L, H T M L का फुल फॉर्म हम आपको बता चुके हैं, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। किसी भी एच टी एम एल का starting tag H T M L tag होता है। यह एक कंटेनर टैग है, इसमें दो टैग होते हैं। नंबर एक होता है स्टार्टिंग टैग और दूसरा होता है एंडिंग टैग। इसका आप देख सकते हो जैसे कि यहाँ पे H T M L, H T M L tag और ये, ये स्टार्टिंग टैग और ये एंडिंग टैग, ये क्लोज कर दिया जाता है यहाँ से। अब आता है सेकंड नंबर पर हेड। हेड टैग हमारी वेब फाइल के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन रखता है। यह एच टी एम एल टैग के बीच में लिखा जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो एच टी एम एल टैग, फिर हेड, हेड के बाद आपको फिर और भी लिखते हैं, फिर हेड टैग, फिर एच टी एम एल टैग। जैसे कि डेफिनेशन में दिया गया है, हेड टैग हमारी वेब फाइल के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन रखता है। यह एच टी एम एल टैग के बीच में लिखा जाता है। जैसे कि आप देख सकते हो ये एच टी एम एल टैग के बीच में ही लिखा है। देखो ये साइड में ये है और साइड में ये है। डेफिनेशन बिल्कुल क्लियर कर दी थी आपकी, कोई डाउट नहीं रहेगा। अब आता है टाइटल। टाइटल के बारे में पढ़ते हैं। यह हेड टैग के बाद लिखा जाता है या हेड टैग के बीच में लिखा जाता है। वेब पेज के टाइटल को इस टैग के माध्यम से वेब ब्राउज़र के टाइटल बार में प्रदर्शित किया जाता है। ये आपको डेफिनेशन से बिल्कुल क्लियर हो चुका है, लेकिन आप एग्जाम्पल भी देख लीजिएगा।
अब आता है आगे बॉडी। नेक्स्ट है बॉडी। बॉडी टैग पूरे टैग के काम को करता है। यह टैग किसी वेब पेज के स्ट्रक्चर में आने वाले प्रतिभाग को दर्शाता है। यह हेड टैग के बाद यूज़ किया जाता है। टैग व बॉडी टैग वेब पेज के अलग-अलग भाग बनाते हैं, ठीक है। और फिर आगे दिया गया है बीस टैग सेंसिटिव नहीं होती, अर्थात इन्हें कैपिटल लेटर या स्मॉल लेटर में लिखने पर भी सेम काम करते हैं। आगे body tag, H T M L tag, head tag, title tag, फिर ये होम पेज हो गया, फिर क्लोज कर दिया है टाइटल टैग, हेड टैग को क्लोज कर दिया, फिर बॉडी, ठीक है। अब आता है हेडिंग। हम अपनी वेब पेज में हेडिंग का यूज़ कर सकते हैं। इसे, इससे वेब पेज को मैनेज करके प्रेजेंट प्रस्तुत किया। हेडिंग एच टी एम एल में छह टाइप्स होती हैं, जिनको हम हेडिंग वन से हेडिंग सिक्स तक यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये यहाँ पे दिया गया है फर्स्ट हेडिंग, हेडिंग वन, ठीक है। ये सबसे पहली बार हाई लेवल की हेडिंग है। ये हमारे पेज पर टाइटल देने का काम करती है, अर्थात वेब ब्राउज़र विंडोज़ में वेब पेज पर सबसे ऊपर प्रदर्शित होती है। फिर हेडिंग टू आती है, यह वेब पेज पर मुख्य भागों को प्रदर्शित करने का काम करती है। हेडिंग थर्ड है, यह मेन पार्ट्स के अंदर सब पार्ट को प्रदर्शित करने का काम करती है। फिर आती है हेडिंग फोर फाइव सिक्स, यह हेडिंग लो लेवल की हेडिंग होती है, इनकी यूज़ वेब ब्राउज़र अधिक करता है। एग्जाम्पल इन हेडिंग, यहाँ पे आप देख सकते हो H T M L tag, head, title, home, title close कर दिया है, हेड टैग को क्लोज कर दिया, बॉडी, फिर heading one, heading two, heading three, ये आप यहाँ पे देख सकते हो। इसी प्रकार आपको लिखना है। फिर हेडिंग फोर आती है, फोर फाइव सिक्स, छह टाइप्स होती हैं हेडिंग की। और आप इसको भी याद रखिएगा, हर बार चेंज करने पर सेव करना होता है। यदि आप सेव नहीं करेंगे तो वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। हर बार चेंज करने पर सेव करना होता है, ये आप याद अच्छे से रखिएगा। अब आता है पैराग्राफ। आप पैराग्राफ को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ये दिया गया है, हम आपको पूरा पढ़कर नहीं बताएंगे, नहीं तो वीडियो बड़ी हो जाएगी। ये एग्जाम्पल दिया गया है पैराग्राफ का, ये आप यहाँ पे देख सकते हो, अच्छे से बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है। अब आता है आपका टेक्स्ट अलाइन टैग, इसको भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इसमें बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है। फिर ये इसका एग्जाम्पल है, आप यहाँ पे भी देख सकते हो।
अब आता है फॉन्ट टैग, इनको भी आप पढ़ते जाइएगा। फॉन्ट टैग आप इसको भी अच्छे से पढ़ते जाइएगा, फॉन्ट टैग। फिर फॉन्ट साइज़, ठीक है, एग्जाम्पल दिया गया है फॉन्ट साइज़ का, क्लियर दिखाई दे रहा है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये आपको इस तरह के पहले ये साइज़ रहेगा फॉन्ट साइज़, फिर इतना हो जाए, फिर ऐसे ऐसे आप अपने अनुसार कर सकती हैं, ठीक है। ऐसे साइज़ चेंज होते हैं। फिर आगे ये दिया गया है आपको। अब आता है फॉन्ट कलर, फॉन्ट कलर आता है, इसको भी पढ़ लीजिएगा, ये इसका एग्जाम्पल भी दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है आपको फिर एग्जाम्पल आगे करना है, ये आधा एग्जाम्पल उधर दिया गया है, आधा इधर है। अब आता है फॉन्ट फेस, ये फॉन्ट फेस को भी आप देख लीजिएगा, ये फॉन्ट फेस इसका एग्जाम्पल भी दिया है आपको यहाँ पे। जल्दी जल्दी पढ़ते जाइएगा, आपके पास टाइम नहीं है बिल्कुल भी। अब आता है फॉन्ट फेस, इसको भी आप पढ़ लीजिएगा, जल्दी जल्दी पढ़ते जाइएगा, आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं बचा है। अब 7 जून को आपका फर्स्ट paper है IT trends का, DCA and PGDCA 2nd semester का, ठीक है। और 10 जून को आपका सेकंड paper है इसी का, इंटरनेट एंड e-commerce. और 13 तारीख को आपका डीटीपी का है। अब आपके पास समय नहीं है, इसलिए आप इसको जल्दी जल्दी पढ़ते जाइएगा। अब आता है आपका लाइन ब्रेक टैग, इसको आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके लिए इम्पोर्टेंट ही लेकर आए हैं, तो इसको भी आप पढ़ लीजिएगा। ब्रेक टैग, ब्रेक टैग को किससे प्रदर्शित करते हैं, ये बी आर से, बी आर, ठीक है, इसको भी पढ़ते जाइएगा। फिर ये उसका एग्जाम्पल है और आपको आगे भी लिख लेना है। अब आता है आपका कैरेक्टर फॉर्मेटिंग टैग, इसको भी पढ़ लीजिएगा जल्दी से। अब आते हैं बोल्ड, इटालिक। बोल्ड ये आप सभी लोग जानते ही होंगे, फर्स्ट सेमेस्टर में भी पढ़े हैं, ठीक है। इसको वी से व्यक्त किया जाता है और इटालिक में तिरछा किया जाता है लेटर को।
फिर आता है अंडरलाइन, ये अंडरलाइन खींची जाती है इससे, ये तो अब आप लोग सब जानते हैं। अब आता है सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट, इनको भी आप जानते ही होंगे। स्ट्रिक्ट, इन सभी को आप पढ़ लीजिएगा, ये फर्स्ट सेमेस्टर में करवा चुके थे, लेकिन आपको इसमें भी एक बार देख लेना है। ये आपका एग्जाम्पल है, आप इसमें देख सकते हो। अब आता है H T M L list. H T M L list क्या होती है? लिस्ट का यूज़ रिलेटिव का इंफॉर्मेशन के ग्रुप के साथ यूज़ किया जाता है, जिससे कि इंफॉर्मेशन रूप से एक से दूसरे कनेक्ट करने में और रीड करने में आसान होता है। एच टी एम एल के तीन टाइप्स होते हैं, अनऑर्डर लिस्ट, ऑर्डर लिस्ट और थर्ड नंबर पे आता है डिफाइन लिस्ट। आप इनको भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा जल्दी से। अब आता है आपका ये एग्जाम्पल दिया गया है अनऑर्डर लिस्ट का एग्जाम्पल है, इसको भी कर लीजिएगा आप। ये इसका एग्जाम्पल है, ये फर्स्ट वाले का, ठीक है, अनऑर्डर लिस्ट का। लिस्ट बनाने के लिए हम निम्न प्रोग्राम को टाइप करते हैं। किस किस को टाइप करते हैं आप यहाँ पे देख सकते हो, इन सभी को, इनको भी कर लीजिएगा। ये एग्जाम्पल है अनऑर्डर लिस्ट का एग्जाम्पल है दोस्तों। ऑर्डर लिस्ट, इसको भी पढ़ लीजिएगा आप जल्दी से। वीडियो को दो तीन बार देख लीजिएगा, इसमें ही आपको पूरा याद हो जाएगा। बहुत सरल से सरल शब्दों का यूज़ करके आपके लिए ये वीडियो लाई गई है। ये ऑर्डर लिस्ट का एग्जाम्पल है, ठीक है। थर्ड नंबर पे आता है डिफाइन लिस्ट या डिस्क्रिप्शन, डिफाइन या डिस्क्रिप्शन, ये इसका एग्जाम्पल दिया गया है। इन सभी को आपको अच्छे से पढ़ लेना है। हम आपको पढ़कर इसलिए नहीं बता रहे हैं क्योंकि वीडियो बड़ी हो जाएगी, फिर आपको समझ में नहीं आएगा। आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हो वीडियो को रोक रोक कर। अब आता है टेबल टैग। टेबल टैग को टेबल टैग के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। H T M L table tag में ओपन और क्लोज दोनों को दर्शाता है। एक एच टी एम एल टेबल में दो प्रकार की सेल्स हैं, हेडर सेल्स और स्टैंडर्ड सेल्स। दो सेल्स होते हैं, हेडर सेल्स और स्टैंडर्ड सेल्स। हेडर सेल्स, इसमें हेडर सेल्स की इंफॉर्मेशन होती है, इसमें टी एच, यहाँ पे दिख नहीं रहा, आप याद रखिएगा टी एच से इसे दर्शाया जाता है। और स्टैंडर्ड सेल्स को इसमें डेटा होता है, इसे टी डी, टी डी के साथ क्रिएट किया जाता है। टी डी याद रखिएगा, इसको टी एच से, इसको टी डी से, टी डी से दर्शाया जाता है, ठीक है।
अब आता है T R tag. T R tag का मतलब है टेबल रो टैग। यह टैग एच टी एम एल में टेबल में रो को आइडेंटिफाई करता है। इसमें भी ओपन और क्लोज दो टैग होते हैं। टी आर टैग में एक या एक से अधिक T H T, T H T tag या टी डी टैग होते हैं जो टेबल टैग के बीच में लिखे जाते हैं। ये आप यहाँ पे देख सकते हो, एग्जाम्पल में दिया गया है आपको ये, और आगे भी दिया गया है। अब आता है इनलाइन इमेज टैग। आप इसको जल्दी से पढ़ लीजिएगा, इसको पढ़ लेना है। फिर ये इसका एग्जाम्पल दिया गया है। अब आता है यू, अब आता है यूजिंग लिंक, अब आता है यूजिंग लिंक, इसको भी पढ़ लीजिएगा आप जल्दी से। ये स्टेप वाइज दी गई हैं, इनको भी पढ़ना है, जल्दी से पढ़ते जाइएगा। यदि दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि आपके दोस्तों को भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के आंसर मिल सकें। ये एंकर, इनको पढ़ लीजिएगा, ये है एग्जाम्पल हैं। अब आता है बैकग्राउंड कलर, इसको भी पढ़ लेना है आपको, ये इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। यदि ये आपको समझ में नहीं आ रहा होगा क्योंकि आपने अभी तक पढ़ा नहीं होगा तो आपको ये समझ में नहीं आएगा अच्छे से। यदि आपने एक बार पढ़ रखा होगा तो आपको समझ में आ जाएगा। ये फर्स्ट बार में आपको अच्छे से पढ़ना है, इसके बाद में ही समझ में आएगा। फ्रेम आता है अब फ्रेम। फ्रेम पर आधारित पेज दो या दो से अधिक सेक्शंस में पेज को डिवाइड करता है तथा प्रत्येक सेक्शन अपना एच टी एम एल डॉक्यूमेंट होता है। फ्रेम बनाने के लिए हम बॉडी टैग के स्थान पर फ्रेम सेट टैग का यूज़ कर सकते हैं। फ्रेम सेट ब्राउज़र पेज की सेटिंग के हिसाब से सेट किया जाता है। ये फ्रेम है, फिर इसका ये एग्जाम्पल है, ठीक है। अब आता है फॉर्म। फॉर्म बनाने के लिए हम दो एलिमेंट्स का यूज़ करते हैं। यहाँ पे एलिमेंट कर लेना है, एलिमेंट का यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर आपको आगे ये लिख देना है प्रॉपर्टीज़, फॉर्म टैग का method properties. Method properties form में यह बनाता है कि डेटा को फॉर्म प्रोफेसर में ट्रांसफ़र कैसे किया जाए। फॉर्म प्रोफेसर आपका ईमेल एड्रेस हो सकता है। हम मेथड प्रॉपर्टीज़ में दो वैल्यू को साइन कर सकते हैं।
साइन कर सकते हैं गेट और पोस्ट। ठीक है, फिर अब आगे आता है गेट क्या होता है। यदि फॉर्म के मेथड प्रॉपर्टी में गेट वैल्यू इंटर की जाए तब फॉर्म प्रोसेसर को फॉर्म एक, एक इन्वायरमेंट वेरिएबल क्यूरी स्ट्रिंग के रूप में दिया जाता है। मेथड प्रॉपर्टी में कोई वैल्यू नहीं दी जाए तो इसे गेट बाय डिफ़ॉल्ट मान लिया जाता है। ठीक है, अब आता है पोस्ट। यदि फॉर्म का मेथड प्रॉपर्टी पोस्ट दिया जाए तो फॉर्म प्रोफेसर को फॉर्म प्रोग्राम के एक स्टैंडर्ड फॉर्म का में इनपुट के रूप में दिया जाता है, इनपुट के रूप में दिया जाता है। ठीक है, अब आगे आता है फॉर्म टैग का action property. Action property, action property यह बताती है कि फॉर्म को क्या करना चाहिए। फॉर्म में यूज होने वाले बेसिक एलिमेंट, यहाँ पे भी एलिमेंट कर लेना, E L E M E N T, element. Element निम्न प्रकार से हैं: text box, check box, radio button, menu, sub and reset button, reset button. अब आता है create a text box. Text box को कैसे क्रिएट करें, इसको भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। हम आपको पूरा पढ़कर नहीं बताएंगे, नहीं तो वीडियो बड़ी हो जाएगी। इनको अच्छे से पढ़ लीजिए नंबर बाय नंबर। ठीक है, ये एग्जाम्पल दिया गया है। अब आता है क्रिएट लार्ज टेक्स्ट बॉक्स, इसको भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ठीक है, इसमें बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है आपको, ये आपका एग्जाम्पल दिया गया है। अब आता है create radio button. Radio button को कैसे क्रिएट करें, इसको भी पढ़ लीजिएगा। आपको ये सब अच्छे से पढ़ लेना है, इनमें से ही पेपर में देखने को मिल जाएगा। ये सब, ये टॉप यूनिट थर्ड HTML के ऊपर ही है, इसलिए इसमें ओनली HTML के बारे में ही बताया गया है, पूरा डिटेल्स है ये उसी के, ये एग्जाम्पल दिया गया है। अब आता है क्रिएट चेक बॉक्स, इसको भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इसकी भी स्टेप्स दी गई हैं, इनको आपको पढ़ लेना है। ठीक है, ये एग्जाम्पल भी दिए गए हैं इसके। अब आता है क्रिएट मेन्यू, इसको भी पढ़ लीजिएगा। ये सभी की स्टेप लिखवाई गई हैं हमें, आप इसको अच्छे से पढ़ लेना है और आप याद कर लोगे इसको तो आपको ये समझ में आ जाएगा। ठीक है, यदि आपने अभी एक भी बार नहीं पढ़ा हुआ तो आपको समझने में थोड़ी प्रॉब्लम आएगी।
वैसे थोड़ा टफ है, लेकिन इतना भी टफ नहीं है कि आपको समझ में ना आए। आप फर्स्ट बार पढ़ोगे तो समझ में नहीं आएगा थोड़ा, जिन स्टूडेंट ने पढ़ लिया होगा उनको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये एग्जाम्पल दिए गए हैं, ठीक है। अब आता है फॉर्म टैग का एग्जाम्पल, आप इसको बना लीजिएगा अच्छे से, एग्जाम्पल है, इसको कर लीजिएगा। यहाँ पे आप अपनी ईमेल आई। अब आता है सी एस एस क्या होता है, इसको भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इन सभी को आपको अच्छे से पढ़ लेना है। हम पूरा पढ़कर इसलिए नहीं बता रहे, वीडियो बड़ी हो जाएगी और अब आपके पास टाइम नहीं है, इसको भी आप पढ़ लीजिएगा। ये दिया गया है आपको basic properties of C S S के बारे में बताया गया है ये, ठीक है। ये आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा, इसमें थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये वीडियो समझ में आ गई होगी दोस्तों। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।